Darbhanga शहर के अलपट्टी गुमती के पास रेल से कटकर एक महिला की हुई दर्दनाक मौत। वहीं मौत से आक्रोशित लोगों का Darbhanga के सांसद पर फूटा गुस्सा। जी हां, यह बड़ी खबर Darbhanga शहर के अलपट्टी गुमती के पास से आ रही है, जहां बताया जाता है कि गुमती नंबर 24 के पास आज सुबह तकरीबन 11 बजे Darbhanga से Samastipur की ओर जा रही ट्रेन से एक महिला की कटकर दर्दनाक मौत हो गई। हालांकि महिला कौन है और कहां के रहने वाली है इसके बारे में अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन अनुमान लगाया जा रहा है कि महिला की उम्र लगभग 45 साल है। वहीं मौके पर बेता थाना की पुलिस पहुंचकर जानकारी लिया, लेकिन उनका कहना था कि यह महिला की डेड बॉडी बहादुरपुर थाना की ओर पड़ता है। इसको लेकर हमने जीआरपीएफ एवं बहादुरपुर थाना को इस बात की सूचना दे दी है। साथ ही साथ महिला का घर और नाम का पता
पता करने में जुट चुके हैं।
वहीं मौके में पहुंचे स्थानीय आक्रोशित लोगों ने मीडिया के सामने बताया कि यहां जाम की समस्या लगातार बनी रहती है। यही कारण है कि आज के दिन में कुछ ही दूरी पर एक ट्रक के द्वारा एक महिला को भी कुचल दिया गया। वहीं अब इस घटना के कुछ ही घंटे के बाद फिर से एक रेलगाड़ी के द्वारा एक महिला की कटकर मौत हो गई है। लगातार इस तरह की घटना से इस इलाके में होती रहती है, लेकिन इसको लेकर ना कि जिला प्रशासन और न ही शासन के द्वारा कोई ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ हमारे जो माननीय सांसद है उनके द्वारा न कोई पहल किया जा रहा है। यही कारण है कि रेलवे ट्रैक पर जाम की समस्या बनी रहने के कारण प्राय कोई न कोई घटना घटती ही रहती है। आगे देखिए क्या है मामला।
अव्यवस्था बहुत ज़्यादा रहता है और भीड़ रहता है। यहाँ का प्रशासन तो इस बात का ध्यान नहीं देता है, न शासन ध्यान देता है न प्रशासन ध्यान ध्यान देता है। जाम का समस्या अलपट्टी चौक से 24 नंबर गुमती तक बराबर बना रहता है। यहाँ रेलगाड़ी भी बराबर रुकता है, यातायात व्यवस्था हमेशा बाधित रहता है। इस पर प्रशासन का नज़र कभी नहीं रहता। आए दिन, आज दिन में भी अलपट्टी चौक से मात्र 100 से 200 फीट की दूरी पर एक ट्रक के द्वारा एक महिला को कुचल दिया गया। ठीक उसके तीन से चार घंटा के उपरांत रेलवे ट्रैक पर एक महिला को रेलगाड़ी के द्वारा कुचल दिया गया। अब बताइए, इस तरह एक ही मोहल्ला में, एक ही सड़क में दो दो लोगों का हत्या हो जाए यातायात में जाम के कारण, तो कितना बड़ा दुर्भाग्य की बात है।
आखिर ऐसी दुर्घटना
दुर्घटना घटने का मात्र एक कारण है, इसका कारण है यातायात व्यवस्था यहाँ का सुदृढ़ नहीं है। न शासन इस पे ध्यान देता है न प्रशासन इस पे ध्यान देता है। अगर यातायात व्यवस्था सुदृढ़ रहता तो एक दिन में दो दो लाश नहीं जाता इस मोहल्ला से।
अभी जो है
चौबीस नंबर गुमती के लिए तो आरओबी अलॉटमेंट हुआ भी नहीं है, लेकिन जहां अलॉटमेंट हुआ वहां नहीं बन रहा है श्रीमान। बस जुबानी जुबान से बोल दिया जा रहा है कि एम्स बन जाता है, ओवर ब्रिज बन जाता है, ये बन जाता है, वो बनता कहाँ है? सिर्फ बोलने से थोड़ी ना होगा, बनाना पड़ेगा इसके लिए। अभी जहां अलॉटमेंट हुआ वहां तो बना नहीं है। इस गुमती का दुर्दशा तो छोड़ दीजिए, इसका कब अलाउंस होगा, कब बनेगा, ये तो भगवान जाने।
आज ही सांसद।
देखिए, सांसद महोदय जो वर्तमान में यहाँ सांसद महोदय है, उनका हारना तय है। इसलिए हारना तय है कि पाँच साल वो निकम्मा सांसद यहाँ Darbhanga में रहा, Darbhanga लोकसभा में, लेकिन ना आरओबी बना पाया, ना यातायात का समस्या दूर कर पाया, ना एम्स बना पाया। अब गोपाल जी ठाकुर जी एक बात बताइए, आप जब कोई काम ही नहीं कीजिएगा, सिर्फ मोदी जी के नाम पे, फर्जी हिंदू के नाम पे आप चुनाव जीतते रहिएगा, तो जनता आपका कब तक साथ देगी?